आफ ट्री पली हिमांँ वाद करिये तो आगनना Такचलिमां डिस्कस करीए थु treaty and कि इसे ये प्री ब्लेटेद कर ने धाक्तली को एकटवका करेश 9-10 हैं namo रिलेटेड करांट नूरी रिलेशंशिप, वल्टेज, पावर वगेरेनू आपने रिलेशंशीप पेसे चोक्चा करी हती हवे आज आपने डिसकस करीशू थ्री-फेज इंडेक्शन मोटर हवे आपने जानी आछिए के इंडेक्शन मोटर न बै प्रकार से 3-phase induction motor, then single-phase induction motor हवे आप बनने प्रकार्नी motor इंडर्स्रियल मां व्यापक उप्योग मां लेवाई छे लेकि आज जे 3-phase induction motor जे छे एनने आपने उद्योग मां वधारे पड़तो तेनों उप्योग थाए छे सव प्रथम आपने 3-phase induction motor वी से चर्चा खरी शूँ हवे फर्स्ट तेनों प्रिंसीपल सोच है ते कया प्रिंसीपल पर वर्क करे चे induction motor तो ज्यारे 3-phase winding ने 3-phase supply अपवाम आवश है त्यारे तेमा rotating magnetic field उत्पन्न थाए छे लेकि ज्यारे आपने जे induction motor चे 3-phase एनने 3-phase supply आपए शू त्यारे तेमा थी इसू उत्पन थाशे rotating magnetic field उत्पन थाशे आ फिल्ड मा close circuit राखवामा आवे तो तेमा current induced थाई छे एल्ले के आ जे सर्कीट होई छे एमा close सर्कीट राखवामा आवाश है जे थी तेमा current induced थाई छे आ current अने फिल्ड ना interaction ने लिदे वाहक पर यांत्रिक बढ़ लागू पड़े छे एल्ले के जे ए करांट छे अने जे फिल्ड होई ते बण्ने उना interaction ने लिदे एक भी जानी टच मा आवे तेना लिदे वाहक मा यांत्रिक बढ़ लागू पड़े छे आ परिना में rotating magnetic field नी दिशा फरवाल लागे छे इल्ले के rotating magnetic field तेमा produce थाई छे जे स्पीड थी आपने जिटली रोटार फरतु है ते स्पीड ने synchronous कहे छे हमाँ डे ns is equal to 120f divided by p हवे यां आपने जानी श्यू के ns एटले के synchronous speed थासे जेना unit rpm मा होई छे f means frequency थासे तेना unit hertz मा होई छे अने p means pole नी संख्या किटली छे हवे आपने यहां जोई शू थ्री-phase induction motor ना प्रकारों क्या काया चे थ्री-phase motor तो खरी पन तेमा पन बे प्रकार होई छे थ्री-phase induction motor मां फ्रस्ट प्रकार चे स्क्वीरल गेज induction motor देन सेकेंड प्रकार चे स्लिपरिंग इंडक्शन motor तो वाउन रोटर मोटर आ बे प्रकार नी मोटरों होई छे जे थ्री-phase नी होई छे हवे आपने फ्रस्ट बात करिये स्क्वीरल गेज इंडक्शन motor तो तेनी रचना के भी होई छे सव प्रथम तेना विसे चर्चा करिशू आम स्टेटर औने रोटर एम मुख्या बै भागो होई छे स्क्वीरल गेज इंडक्शन motor ना मुख्या बै भागो होई छे स्टेटर औने रोटर हवे स्टेटर मां बैंडेड स्टील प्लेट नी अथवा कास्टिंग नी फ्रेम होई छे स्टेटर मां सु होई छे, बैंडिंग स्टील नी प्लेट होई छे, अथवा तो कास्टिंग नी फ्रेम होई छे, अभी सिलिकोन स्टील ना लेमिनेशन फ्रेम मां राखवा मां आवे छे, लेगी जे सिलिकोन स्टील जे छे, एनू लेमिनेशन से मां राखवा मां आवे छे, खाचा पाडवामा आवे छे जे थी अड़ी करंट लोस उचो करवा하면서 अने सोलिड कोर बनावं मांटे लेमिनेशनकोर नो उप्यों करवामा आवेa जे यहां K diket राखवामा आवे छे हवे आ वाइंडिंग ने पी संख्याना पोल माटे बांधवामा आवे छे एले के आ वाइंडिंग ने साना माटे बांधवामा आवे छे पी नामना पोल माटे बांधवामा आवे छे तेने डेल्टा अथवा स्टार माँ जोडवामा आवे छे एले के ज लववा मा आवे छे नगे जी ये पण वाइंडिंग ना छेडाओ हो छे ए टर्मिनल बोक्स मा लववा मा आवे छे हवे ए टर्मिनल बोक्स मा आवी जाए त्यार बाद रोटर पर सिलिकोन स्टिल नू लैमिनेशन बनेलू हो छे एल्लेके रोटर पर पण आपने सिलिकोन आ लेमिनेशन ने शाफ्ट पर बैसाडवामा आवेचे एलेके एजे लेमिनेशन होचे एने क्या बैसाडवामा होचे शाफ्ट पर बैसाडवामा आवेचे रोटार लेमिनेशन नी बहार नी परीग पर बंद खाचाओ पाडवामा आवेचे एलेके एलेके एजे खाचाओ ब सड़िया रखवा मावड़े हावGO कॉपर नी शोर्ट् opposeर्केटिंग रिंग्ग वड़े सड्यानेो कर मावड़े पाना आवड़े कॉर्मा हवाजव माटे Parkinson ना तो તેણામાં માટે કાણાં રાખવમાં આવે છે જેથિ હુગામાં તેમાં થય एक बाजू थी दाखल थाई बीजी तरफ थी बहार निकल चे एले एक बाजू थी अंदर दाखल थाशे आने बीजी बाजू थी बहार निकल चे ते दर्मियार रोटर ना बार ने ठंडा करे चे एले के रोटर ना बार जी होई चे तेने इसु करे चे ठंडा करे चे एक કીંર હીબર્નો કીસફ કહસ્લ લિવન્ડ પીંજ દલેણ નાચ ફીર્વણ્ચ્ર કેવંણ બલ્ર્ય कहे छे, रोटार सरकीट क्लोज होगा थी रोटार मा रेजिस्टन्स थोड़ी शकातों नथी नेक्स्ट जे स्लिपरिंग प्रकार्णी इंडक्शन मोटर अथवा तो, वाउंड रोटर आपने कौने कहिए छे तो स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर होवे आई या आप्रकार्णी मोटर मा पन स्टेटर अने रोटर एम बै प्रकार्णा भागो है छे एले के स्लिपरिंग मोटर मा पन स्टेटर अने रोटर बै भागो है छे स्टेटर नी रचना आपने आगणना ठियरी जोई तेमा करी स्क्वीरल गेज इंडेक्शन मोटर मां स्टेटर ना जेवीज छे अलेके जेवीज रिते स्क्वीरल गेज मां स्टेटर नो उप्योग थाचे तेवीज रिते स्लिप रिंग मां पंड स्टेटर नो उप्योग थाचे हवए रोटर ।ो रोटर लैमीनिटेड । कोरु नू बनेलु होई च्छे लैमिनेशन सिलिकोन स्टील ना बनेलु होई च्छे यह लीके एन हैनी अंदर जयपंड लैमिनेशन लगावेला च्छे पारिक पर सेमी क्लोस्ड खाचा पाढ़वामा आगा च्छे सिलिकोन स्टील होऀ छे यह बाहर निंस सेमेी क्लोज्ट के भाहुंक खचा बडवाँ आवुशे अ खचा मां, थ्री पेस वाइन्टिंग, राख27neh bet hans मों, वाइन्टिंग हम्मेश्य स्टार मां होडवा आवुशे इलेके ये जे बाइंडिंग होई छे एने हम्मेशा स्टार मा जोडवामा आवे छे अने बाइंडिंग स्टेटर बाइंडिंग जिटला पोल माटे बांदवामा आवे छे दलेके जी पन बाइडिंग होई छे एन्बे स्टेटर बाइडिंग चाफ्ट पर बहसाडवाँ आवेचे ब्राष्ट नी बनेली स्लिपरिंग होई छे जे शाफ्ट पर बेसाडवामा आवेचे आ स्लिपरिंग एक बिजा थी अने शाफ्ट नी इंसुलेटर करवामा एलेके इंसुलेट करवामा आवेचे स्टार मा जोडेल वाइडिंग त्रोंट छेडाना स्लिपरिंग साथे जोडवामा आवेचे देन स्लिपरिंग पर कार्बन ना ब्रष्ट राखवामा आवेचे एलेके जे पन स्लिपरिंग होई एना पर कार्बन ना ब्रष्ट राखवामा आवेचे हावे ए ब्रॉष्ट ने आपने वाइंडिंग ना छेडाव खुला होवा थि उतले ए उतले ए खुला होवा थि स्टार्टिंग माटे तता स्पीड कंटोल माटे रोटर सरकित मा रजिस्टन्स जोड़ी शकाय चे जी आपने स्क्वीरल गेश इंडक्शन मोटर मां करी शक्ये छे स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर मां हवे आपने तेनू कारिय जोई शू तो जियारे रोटर वाइंडिंग ने थ्री फेस सप्लाई अपवा मां आऊ छे यारे फर चुंदे खितर उट बनन था पेला आपने स्क्वीरल गेश माँ खाली चुंदे क्षितर उट बनन था था चे आप फिल्ड स्पीद थी फर रहे चे यदर जी चे बूनन सपीड होए चिए यके भी स्पीड होएचे स्पीड जेटली सपीड होए चे रोटर वाइंडिंग आ फिल्ड ने कापया छे एलेके जी रोटर वाइंडिंग होई छे ए जी उत्पन थती फिल्ड होई तेने सु कर छे कापया छे आथी तेमा एम एफ इंडियूज रथ है छे जो वाइंडिंग क्लोज होई तो रोटर वाइंडिंग माथी करंट वहे छे आम करांट अने चुम्बक क्यक्षित्र वच्चे इंटरेक्षन थवा थी वाहप पर वियांतरिक बल्ड लागू पड़े छे और ए बल्ड लागवा थी तेमा रोटेटिंग फिल्ड नी दीशामा फरवा लागे छे लेगे जे पन चुम्बक क्यक्षित्र हसे एनी दीशामा पर वा लागे छे अने स्पीड एन्थी दर्शामल मा आवेछे रोटर स्पीड स्पीड करता ओजी होई छे एले के जीए पन रोटर स्पीड होई सिंक्रोण स्फीड करता ओजी होई छे स्क्वीरल गेज अने स्लीपरिंग वच्चे नी सर्खामनी कमपेरीजन ओव स्क्वीरल गेज इंड़क्शन मोटर और स्लीपरिंग इंड़क्शन मोटर तो फरस्ट छे मुद्धाव, next squirrel gauge induction motor, then sleeping induction motor हवे फरस्ट छे रचना केवी होई छे तो squirrel gauge induction motor मा रचना सरल अने मजबूत होई छे अने sleeping induction motor मा गुचवडा भरेली ओची मजबूत होई छे कद squirrel gauge नूँ नानू हई छे, sleeping नू मोटू हई छे खर्च squirrel gauge मा ओचो हई छे, sleeping मा वदार हई छे maintenance ओचो हई छे, maintenance वदार हई छे starting torque ओचो हई छे, वदार हई छे आने तेना उप्योगो विशेचरचा करीशू तो जिया प्रमाण मा ओच्छा स्ट्राटिंग ट्वार्क नी जरूर होई त्या स्क्विरल गेज इंडक्शन मोटर वपराई छे अने जिया वधर स्ट्राटिंग ट्वार्क नी जरू होई त्या स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर नो उप्योग कर्मामा आवे छे हवे तेना उप्योगों कई-कई जग्याए थाई छे एना विशय आपने चर्चा करीशु थोड़ी तो स्क्वीरल केज प्रकानी इंडक्शन मोटर नो उप्योग इंडस्ट्री मा लगबग बधाज मशीनोंने ड्रायू करवा माटे थाई छे उप्योग इंडस्ट्रीयल मा लगबग बधाज मशीनोंने ड्रायू करवा माटे थाई छे उप्योग फ्लोर मील एगरी कल्चर प्रम वगेरे ने चलावा माटे पन थाई छे सुगर फ्रेक्ट्री, सिम्मेंड इंडस्ट्री, प्रोसेस कंट्रोल इंडस्ट्री वगेरी मा बधारे प्रमाण मा उप्योग थाई छे जियारे बधारे स्टार्टिंग टोर्क नी जरूर होय औने स्पीड कंट्रोल नी जरूर होय त्यारे स्लिपरिंग प्रकार नी इंडक्षन मोटर उप्योग करवामा आवे छे त्यारे आपने कंट्रोल नी भधारे जरूर होई त्यारे स्लिपरिंग प्रकार नी इंडक्षन मोटर नो उप्योग करवामा आवे छे तेना उप्योग होईस्ट, बेल्ड कन्वेनियर, क्रेन, लीफ्ट वगेरे मां थाय छे तेना उप्योग अमुक देशों मां इलेक्ट्रिक ट्रेक्शन माटे पॉन थाय छे जे स्लिपरिंग इंडेक्शन माटर होई छे तेना थैंक यू